नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़ी अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी पेंशन भोगियों के लिए गुड न्यूज़ लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपकी पेंशन है उसमें बढ़ोतरी हो चुकी है और ब्याज दरें हैं वो उसमें भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के लगभग साढ़े छः करोड़ से ज़्यादा पीएफ खाताधारकों के लिए अच्छी खबर है। मोदी सरकार होली से पहले 12 मार्च 2022 को करोड़ खाते धारकों को खुशखबरी दे सकती हैं। दोस्तों, हम आपको मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताते हैं कि दो दिन बाद 11 और 12 यानी कि आज और कल को गुवाहाटी में ईपीएफओ के central board of trustee CBT की एक बड़ी बैठक होने वाली है। दोस्तों, जिसमें ब्याज दरों और पेंशन बढ़ाने पर फैसला लिया जा सकता है। पाँच राज्य के चुनावी नतीजे आने के बाद इस बैठक में बेहद ही अहम फैसले लिए जा सकते हैं। दोस्तों, जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ़ ट्रस्टी है उसने जो राजधानी गुवाहाटी उसमें एक बैठक बुलाई है, जिसमें ईपीएफओ जो फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए पीएफ पर ब्याज दरें पर फैसला किया जाएगा और इस बैठक में केंद्रीय मंत्री भी शामिल होंगे और संभावना जताई जा रही है कि सरकार पीएफ पर ब्याज दरों में इजाफा कर सकती है। वहीं पेंशन को लेकर भी गुड न्यूज सुनने को आपको मिल सकती है। होली से पहले होने वाली इन केंद्रीय कर्मचारी निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ की सीबीटी की बैठक में मौजूद वित्तीय वर्ष की ब्याज दरों पर चर्चा होगी और बोर्ड वित्त वर्ष के लिए ब्याज दर तय करेगा। इसके बाद सीबीटी अपनी सिफारिश वित्त मंत्रालय को सौंपेंगे, जहां ब्याज दरों पर आखिरी मुहर लगेगी। दोस्तों, संभावना जताई जा रही है कि मोदी सरकार कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के सब्सक्राइबर्स को ब्याज दर बढ़ाने का ऐलान कर सकती है और उसका तोहफा देगी। सूत्रों के मुताबिक दोस्तों, मौजूदा वित्त वर्ष में 8.5 प्रतिशत ब्याज दर पर सहमति बन सकती है। कर्मचारियों की निगाहें अब दो दिन बाद होने वाले इस कैबिनेट बैठक पर टिकी हुई हैं। हाल ही में केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव ने जानकारी दी कि इस अहम बैठक में ब्याज दरों के निर्णय का प्रस्ताव भी सूचीबद्ध है। ईपीएफओ के केंद्रीय न्यासी बोर्ड की बैठक मार्च में गुवाहाटी में होगी, जिसमें 2021 और 22 के लिए ब्याज दरें तय होने का प्रस्ताव रखा जाएगा और यह फैसला अगले वित्त वर्ष के लिए आगामी के अनुमान के आधार पर किया जाएगा। वहीं ईपीएफओ की finance investment of audit committee ने अपनी सिफारिश सी को भेजी है। दोस्तों, बैठक से पहले अब तक के जो घटनाक्रम है, एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं। ईपीएफओ ने फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 ने अपने जो सब्सक्राइबर्स को 8.5 फ़ीसदी का ब्याज दिया था। दोस्तों, बीते साल मार्च 2021 में श्रीनगर में हुई बैठक में सीबीटी ने 2020 और 21 के लिए सदस्यों के खाते में ईपीएफ जमा राशि 8.5 फ़ीसदी वार्षिक ब्याज दर देने की सिफारिश की थी, जिसके बाद वित्त मंत्रालय ने भी इस प्रस्ताव पर मुहर लगा दी थी। इसके बाद ईपीएफओ के सेंट्रल बोर्ड ऑफ़ ट्रस्टी की बीते साल नवंबर में बैठक हुई और लेकिन जो ईपीएस बढ़ाने पर कोई फैसला नहीं हो पाया। लेकिन अब 11 और 12 मार्च को होने वाली इस बैठक में अंतिम फैसला हो सकता है। दोस्तों, साल 2011 और 12 में पीएफ की दरें 8.25 फ़ीसदी रही और 2013 और 14 में ईपीएफओ पीएफ जमा करने पर 8.7 फ़ीसदी जो ब्याज दर होगा। 2012 और 13 में पीएफ की ब्याज दरें 8.5 फ़ीसदी पर पहुँच गई। 2018 और 19 में पीएफ की ब्याज दरें 8.65 फ़ीसदी थी। अगर हम बात करते हैं 2016 और 17 की तो ये 8.65 फ़ीसदी और 17 और 18 की बात करें तो 8.55 फ़ीसदी थी। अगर दोस्तों 2019 और 20 के लिए जो ब्याज दरें हैं वो आठ पाँच, आठ पॉइंट पाँच फ़ीसदी तय की गई थी, जो पिछले सात वर्ष से सबसे कम है। अभी पीएफ में जमा पैसे पर आठ पॉइंट पाँच फ़ीसदी की दिया जो ब्याज दर है उस पर दिया जा रहा है। दोस्तों ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में बड़े अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।